पत्नी ने अपने पति से पूछा, आप मुझसे कब तक प्रेम करेंगे? पति ने अपने आंखों से आंसू की एक बूंद निकालकर समुद्र के पानी में डाल दी और बोला, ये आंसू की बूंद जब तक तुम खोज कर नहीं निकालती, मैं तब तक तुमसे प्रेम करूंगा। ये देखकर बेचारे समुद्र की भी आंखों में पानी आ गया और वो बोला, कहां से सीखते हो रे तुम लोग, पत्नी को इतना चूना लगाना। मास्टर जी को दिल का दौरा उस वक्त पर गया जब प्रैक्टिकल कॉपी साइन करवाने वालों की भीड़ में घुसकर एक स्टूडेंट ने मास्टर जी की प्रॉपर्टी अपने नाम करवा ली। चार दिन की जिंदगी है, अठारह साल से जी रहा हूं, कहीं मैं अमर तो नहीं हो गया। एक आदमी बैंक गया और बोला, अगर मैं आज चेक जमा करूं तो वो कब क्लियर होगा? बैंक वाला बोला, तीन दिन में। कस्टमर बोला, मेरा चेक तो सामने वाली बैंक का है, दोनों बैंक आमने सामने है, फिर भी इतना समय क्यों? बैंक वाला बोला, सर प्रोसीजर फॉलो करना पड़ता है। सोचो आप कहीं जा रहे हो और बाजू में ही शमशान है, अगर आप शमशान के बाहर ही मर गए तो आपको पहले घर लेकर जाएंगे या वहीं निपटा देंगे।
एक खूबसूरत लड़की अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूम रही थी। मां ने उसे बाजार में देख लिया। घर आते ही मां ने बेटी को गुस्से में फोन किया, बेटी कहां है तू? बेटी बोली, मां मैं तो परीक्षा देने आई हुई हूं। मां गुस्से से लाल होके बोली, परीक्षा ध्यान से देना बेटी, इस परीक्षा का रिजल्ट नहीं आना चाहिए।
हर एक दोस्त मादरचोद होता है। दो दोस्त आपस में बात कर रहे थे। पहला दोस्त, यार तेरी बीवी मुझे देखकर हंसती क्यों है? तब दूसरा दोस्त बोला, वह शादी के बाद एक दिन उसने पूछा कि कभी किसी की गांड मारी है तो मैंने तेरा नाम बता दिया था। एक छोटा बच्चा अचानक से अपने पेरेंट्स के रूम में गया। वहां पहुंचकर जोर से चिल्लाया और बोला, खुद जो मर्जी आए चूसो और मुझे अंगूठा चूसने पर मारते हो। एक लड़के का औजार बहुत छोटा था। वो अपनी गर्लफ्रेंड को दिखाना नहीं चाहता था। लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को पेलने के लिए अंधेरे कमरे में ले गया और अपना औजार निकालकर लड़की के हाथ में रख दिया। लड़की बोली, जानू मैं सिगरेट नहीं पीती। पप्पू और बल्लू बात करते हुए, पप्पू, यार कल रात घर देर से पहुंचा, बेल बजाई पर बीवी ने दरवाजा खोला ही नहीं, पूरी रात सड़क पर गुजारी। बल्लू, फिर सुबह बीवी की खबर ली कि नहीं? पप्पू, नहीं यार, सुबह दारू उतरी तो याद आया, अभी तो मेरी शादी ही नहीं हुई है और चाबी तो जेब में थी। जज बोला, जब तुम्हें पता था कि गाड़ी मिनिस्टर की वाइफ चला रही है तो रोड से थोड़ा दूर रहना चाहिए था। आदमी बोला, कौन सा रोड साहब, मैं तो खेत में बीड़ी पी रहा था। जज बोला, गिरफ्तार कर साले को धूम्रपान के जुर्म में।
एक खूबसूरत लड़की को हीरोइन बनना था, वो डायरेक्टर के पास गई। डायरेक्टर बोला, ठीक है, तुम मेरी फिल्म में काम करोगी? लड़की बोली, हाँ, मुझे क्या सीन करना होगा? डायरेक्टर बोला, तुम्हें धीरे धीरे पानी में जाना होगा। लड़की बोली, क्यों, फिल्म का नाम क्या है? डायरेक्टर बोला, गई भैंस पानी में। एक आदमी गुस्से में बीवी से बोला, दिल करता है कि आज तेरे टुकड़े टुकड़े करके इधर उधर फेंक दूं। अचानक पड़ोस में से आवाज आई, भाई चुत इधर फेंकना। एक औरत बाबा के पास जाकर बोली, बाबा मुझे अपना भविष्य देखना है। बाबा, अपने कपड़े उतारो और लेट जाओ। औरत, बाबा आप तो मुझे बजाना चाहते हो। बाबा, वाह बेटी, तुमने तो भविष्य देख भी लिया।
अबे साले।
कोर्ट में सुनवाई चल रही थी, जिसमें एक वकील अपना आखिरी केस लड़ रहा था, जिसे वो बिल्कुल भी नहीं हारना चाहता था। वकील उठा और बोला, my Lord, कानून की किताब के पेज नंबर पंद्रह के मुताबिक मेरे मुवक्किल को बाइज्जत बरी किया जाए। जज बोला, किताब पेश की जाए। फिर किताब पेश की गई। जज ने जब किताब का पेज नंबर पंद्रह खोला तो उसमें दो हजार के दस नोट थे। जज मुस्कुराते हुए बोला, बहुत खूब, इस तरह के दो सबूत और पेश किए जाएं। पत्नी पति का लंड पकड़ के बोली, मेरे लाल, मेरा सोना, मेरा बच्चा उठ जाना। पति, बहन की लौड़ी इसको छूत में लेना है या स्कूल भेजना है? पुलिस ने लड़के के अंडरवियर में हाथ डाला और दो बाल खींच लिए। लड़का आंसू निकलते हुए बोला, ऐसा क्यों किया? पुलिस, ताकि तुम ये ना कह सको मैंने सिग्नल तोड़ा और पुलिस मेरा झांट भी नहीं उखाड़ सका। पत्नी पति से बोली, आपको कम से कम गाड़ी चलाते समय तो गालियों का उपयोग नहीं करना चाहिए। पति, क्या हुआ? पत्नी, अपना चार साल का बेटा लाल सिग्नल को मादरचोद समझता है और ब्रेकर को ईस की मां का भोसड़ा। लड़कों का दिल मंदिर की तरह होता है, पवित्र और सच्चा। इसीलिए तो जब लड़के I love you बोलते हैं तो लड़कियां चप्पल उतार लेती हैं। सुहागरात को पति के अंदर घुसते ही पत्नी ने अपना ब्लाउज उतार दिया। पति ये देखकर बहुत हैरान हुआ और बीवी से पूछा, अरे तुमने मेरे आते ही अपना ब्लाउज क्यों उतार दिया? पत्नी शर्माते हुए बोली, जी आपकी भाभी ने कहा था कि जाते ही अपने पति को दूध जरूर पिला देना। तीन लड़कियां एक साथ बैठकर बात कर रही थीं। पिंकी ने बोली, मैंने सर जी के टेबल पर कंडोम देखा। आरती ने बोली, मैंने उसमें छेद कर दिया। तभी तीसरी ने बोली, ओ my God, मरवा दिया। पप्पू जंगल से जा रहा था, तभी एक सांप ने पैर पे काट लिया। पप्पू टांग आगे करके बोला, ले काट ले जितना काटना है। सांप ने फिर तीन चार बार काटा। फिर सांप थक कर बोला, अबे तू इंसान है या भूत? पप्पू हंसते हुए बोला, हूं तो मैं इंसान ही, लेकिन बेटा मेरा ये वाला पैर नकली है।